इसके अलबाग गौर्णम और गौर्ण सीड की बात करें तो गौर्णम और गौर्णसीड में लगातार प्रेशर बना हुआ है जैसा कि मैंने पहले भी अपने वीडियो के अंदर में कहा था क्याँ कि गौर्ण की गिरावट है और इक गिरावट लगातार अभी नी रहीग時間 क जो विछले साल के comparison के अधर अगर हम exports के numbers देखें तो export down गया है अलाकि बहुत से लोगों ने उसके उपर पर comment ये किया कि production भी तो कम है गवार्ट की अगर demand नहीं है तो production भी कम है अरे जिनाब अगर production हुआ या नहीं हुआ अगर demand ही नहीं है तो production जितना भी हुआ है उसका फा पो रहा है और अब जो नए innovation और new technologies आ रही है अब उस technologies को देखते हुए जो आपका energy segment जो shift हो दे जा रहा है उसके अंदर में क्या गवार गम की utilization बड़ेगी या नहीं बड़ेगी ये देखने वाली बात होगी गवार गम गवार सीड का जो production है वो depend करेगा ना कि आपके पा एक क्रोड बोरी का production हो उससे क्या फरक पड़ेगा जब बाइर ही नहीं आपके पास एक भी बाइर नहीं खड़ा हुआ तो यह चीज़ बाइने करेगी इस समय पर फिलाल गवार गम इंडस्ट्री दवाब के अंदर हम देख रहे हैं और आभी जो गवार गम के prices हैं जो की 9 9,900 रुपे के आसपास करवार करते हुए दिखाई दे रहे हैं कि 9,000 रुपे का स्तर तूट जाएगा इसमें कहीं कोई दोराय दिखाई नहीं देती क्योंकि डिमांड नहीं है उस वहीं पर गवार सीड की अगर हम बात करते हैं तो मैं उसी पुराने अपने जो हमने लेव हैं और जिनके पास में स्टोक था हमने पिछले भी कई वीडियो के अंदर में बताया जब 56 रुपे के आसपास भाव चल रहे थे और 57 रुपे के आसपास भाव चल रहे थे तो आब हमने मार्केट टाइम्स टीवी ने अपनी रिसर्च के मुताविगे बताया था कि पीची तोर के उपर पर यहां पर नुकसान है उनको अभी थोड़ा थोड़ा नहीं मुझे लगता है कि तकरीबन चार से पांच महीने छे महीने तो मिनिमम आपको इंतजार करना पड़ेगा उसके बाद क्या सेनर्यों बनेगा वो देखना पड़ेगा लेकिन अभी फिलाल गवारगम और गवारसीट इसमें दबाव हम बनते हुए देख रहे हैं गिरावट जारी है और यह अभी दबाव बना रहेगा प्रोड़क्शन के जो फिगर है या एक्सपोर्ट के जो फिगर है एक्सपोर्ट जैसे हमने अपने पिछले वीडियो के अंदर भी आपको बत पिशथ जिए यहां नमवंबर में 49 पिशथ की गिरावट हमने एक्सपोर्ट दिमांड के अंदर में देखी है और दिसम्बर वही ने के अंदर में इसके मुकाबले 23-24 के अंदर में तकरीबन 15,000 मिट्रिक टन यहाँ पर गिरावट हमने एक्सपोर्ट के अंदर में देखी है जिसको हम छोटी गिरावट नहीं कह सकते हैं और नमंबर दिसंबर के अंदर तो बहुत बुरा हाल है वहाँ पर तो जो एक्सपोर्ट की जो पर मं 23-23 के अंदर में जो एक्सपोर्ट फिगर्स हमने देखी है